नमस्ते। उत्तरकांड की चौपाइयों की श्रृंखला को आगे बढ़ाते हैं। अस कही चले बाली सुत, फिर आयो हनुमंत। तासु प्रीति प्रभु सन कही, मगन भय भगवंत। पिछले अंक में हमने देखा था कि किस प्रकार हनुमान जी अंगद को विदा करने जाते हैं और बालीपुत्र अंगद विदा लेने से पहले उनसे कहते हैं कि प्रभु श्री राम से जाकर लौटकर वह कहें कि वह अंगद को अपनी स्मृति में रखें। तो हनुमान जी अयोध्या लौटते हैं और प्रभु से अंगद के जो प्रेम वचन हैं उनका वर्णन करते हैं और उसे सुनकर भगवान प्रेम मग्न हो जाते हैं। आगे देखते हैं क्या होता है। पुनि कृपाल लियो बोलि निषादा, दीन्हे भूषण बसन प्रसादा। जाहु भवन मम सुमिरन करहु, मन क्रम बचन धर्म अनुसरहु। भगवान श्री राम, कृपालु भगवान श्री राम निषाद राज को अब बुलाते हैं और उन्हें वस्त्र, भूषण इत्यादि देकर कहते हैं कि अब तुम भी अपने घर जाओ और मेना, मेरा स्मरण करते रहना और मन, वचन तथा कर्म से धर्म का पालन करना। तुम मम सखा भरत सम भ्राता, सदा रहु पुर आवत जाता। बचन सुनत उपजा सुख भारी, परेउ चरण भरी लोचन बारी। प्रभु श्री राम निषाद राज जी को कहते हैं कि तुम मेरे भाई, मेरे भ्राता भरत के समान हो और अयोध्या आते जाते रहना। और यह वचन सुन करके, प्रभु के यह वचन सुन करके इतना सुख उत्पन्न होता है कि निषाद राज जी के नेत्रों में अश्रु आ जाते हैं और वह प्रभु श्री राम के चरणों में गिर पड़ते हैं। चरण नलिन उर धरि गृह आवा, प्रभु सुभाव परि जननी सुनावा। रघुपति चरित देखी पुरवासी, पुनि पुनि कहई धन्य सुख राशि। फिर भगवान के चरण कमलों को वह अपने हृदय में रख करके निषाद राज जी अपने घर आते हैं और अपने कुटुंबियों को, अपने परिवारजनों को प्रभु के, प्रभु का जो स्वभाव है उसके बारे में बताते हैं, वह सुनाते हैं। और रघुनाथ जी का यह चरित्र देख करके जो अवधपुर के वासी हैं कि श्री रामचंद्र, वो कहते हैं कि श्री रामचंद्र धन्य है, धन्य है। राम राज बैठे त्रैलोका, हर्षित भय गए सब सोका। बयरु न कर काहू सन कोई, राम प्रताप विषमता खोई।
श्री रामचंद्र जी का जो राज्य है वह स्थापित होने पर, वह प्रतिष्ठित होने पर जो तीनों लोक हैं वह हर्षित हो गए हैं। सारे शोक चले गए हैं, नष्ट हो गए हैं। ऐसा लगता है जैसे किसी को कोई वैर आता ही नहीं है, सब प्रसन्न है, सब सुखी हैं। और जो श्री रामचंद्र जी का प्रताप है उससे सभी की विषमता, सभी जो भेदभाव हैं वह मिट गए हैं। नमस्ते।